अगले खबर आ रहे हैं बोपास से जहां पुलिस ने पुर्तगाल के टूरिस्ट नूनो रॉडिक्स पर हमला कर लूट करने वाले तेन आरोपियों को गिरफ तार कर लिया है। पुलिस के मताबिक मफरा पुर्तगाल निवासी नूनो रॉडिक्स भारत धमड पर थे। एक बदमास ने नूनो का सत्रा हज़ार रुपय का चस्मा छीन लिया। नूनो ने सर्फीश्टिक से लुटेरे को मारा तो उनोंने पत्थर से हमला कर दिया। पत्थर उनके कनपटी के दाहिने हिस्से में लगा। नूनो ने सोर मचाया तो लुटेरे भाग निकले। यहां से वे होटल पहुँचे और फिर हमीदिया पहुँचे। इलाज करवाया यहीं से पुलिस को विदेशी परेटक के साथ लूट की घटना का पता चला। नूनो ने पुलिस को बताया कि वे भोपाल के बाद खजुरा हो जाएंगे इसके बाद नेपाल फिर तुर्की घूमने जाएंगे। टीम को लीड करें क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर आनुप कुमार उइके ने बताया कि होटल से घटना इस्था तक पहुँचने वाले रास्ते में मौजूद दुका ने बार होटल के CCTV फुटेज को खंगाला गया। पुटेज में फरियादी के बताये गए हुलिये के तीन रड़के नजार आएं। इसके बाद उनके आने जाने वाले रास्ते के CCTV चेक किये और संदिक दो तक पहुँचें। का काम करते हैं, सारा पीने के आदी हैं, तीनों आदतन बदमास हैं। आरोपियों के खिलाफ थाना टीरा जमालपुरा हर्मान गंज साज जहाना बाद असो गार्डन में चोरी जेपकट एवं आर्म्स एक के अपराद हैं। नोनों ने पुलिस को बताया कि वैं पुर्तगाल के मफरा सहर के हैं। KFC के मैनीजर है, मफरा निसनल पैलस की वज़े से मसुहूर हैं। इस सहर में कई रॉयल बिलिडिंग है, लिस्बन से 28 किलो मीटर दूर मफरा है।